नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai और स्वागत है आपका Pharmahuts में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gas की प्रॉब्लम और उसके ट्रीटमेंट के बारे में। इस पूरे वीडियो में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कि Gas की प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, इसमें क्या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, आखिर कारण क्या होता है Gas हो जाने का, और लास्ट में हम लोग इसमें बात कर लेंगे कि ट्रीटमेंट के लिए आपको कौन सी ऐसी ओटीसी Medicines होती हैं जो आपको अपने घर पर रखनी चाहिए, जिससे अगर आपको बार बार Gas की प्रॉब्लम होती है तो आपको हॉस्पिटल ना जाना पड़े। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि Gas क्यों हो जाती है और क्या होती है। दोस्तों अगर देखा जाए तो Gas की प्रॉब्लम आज के दौर में बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है और हर एक लोग में अगर देखा जाए तो Gas की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। एक्चुअली Gas हम सब लोगों के अंदर बनती है। हमारा जो stomach होता है, अमाशय होता है, उसके ऊपर वाले भाग में Gas रहती है हमेशा। और जब भी हम खाना खाते हैं तो उससे बहुत सारी गैसेस बनती हैं जो कि हमारे लिए हानिकारक हो सकती हैं, पर उसको या तो डकार के रूप में या फ्लैटलेंस के रूप में बाहर निकाल दिया जाता है। आई मीन कि या तो वो एनस के थ्रू बाहर निकल जाती है या माउथ के थ्रू बाहर निकल जाती है। और ये एक कॉमन सी प्रोसेस होती है ह्यूमन बॉडी में, मतलब अगर आपके शरीर से Gas बाहर जा रही है तो ये अच्छी बात है, लेकिन कभी कभी कुछ लोगों में इसके विपरीत हो जाता है और ये गैसेस बाहर नहीं निकलती हैं और पेट में ही रह जाती हैं। ऐसा हो जाता है कभी-कभी ये सर पे भी चली जाती हैं, जैसे चक्कर या ये सब की शिकायत होती है। तो दोस्तों ये तो Gas की प्रॉब्लम होती है जो कि कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं कुछ लोगों में जिनमें Gas बाहर नहीं निकलती है, उनके पेट में ही रह जाती है, तब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं, जिसमें हो सकता है कि पेट के अंदर में दर्द हो या फिर उकाई आने की शिकायत हो, चक्कर आ सकता है, उल्टी आ सकती है या उल्टी हो भी सकती है, मतलब ये सब प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। कारण क्या होता है तो आजकल का जो अलग सा भोजन है, मतलब विपरीत भोजन खास करके जो हम लोग करते हैं, वो Gas की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और दूसरी बात, एक्सरसाइज ना करना भी Gas की प्रॉब्लम हो सकती है। कहने का मतलब ज़्यादातर हम लोग खाना क्या खाते हैं कि ज़्यादा फास्ट फूड लेते हैं, ज़्यादा तला भुना चीज़ खाते हैं रात के टाइम पे, या फिर छाछ, या फिर कभी-कभी देखो प्याज को दही के साथ में मिला करके, या ऐसा विपरीत भोजन जो हम लोग करते हैं, ये सब Gas की वजह हो सकते हैं। इस वजह से अभी आप भोजन करें तो ध्यान रखें कभी भी विपरीत भोजन को साथ में ना खाएं, उससे आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। तो अभी हम लोग जान लिए हैं कुछ चीज़ें Gas के बारे में। अभी अगर हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करें कि इसमें हमें कौन-कौन सी medicine अपने पास रखनी चाहिए, एलोपैथिक की हम बात करेंगे तो देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपको बता दें कि इसकी दो प्रकार की medicine आती हैं Gas के लिए। एक होती है proton pump inhibitor, जिसको हम लोग बोलते हैं पीपीआई, एंड दूसरी जो medicine होती है वो H2 antagonist या H2 inhibitor होती है। ये दो प्रकार की Medicines होती हैं, जिसमें अगर थोड़ा सा अगर डिटेल में बताएं और आप नहीं जानते हैं तो अभी medicine का नाम सुनते आपको पता चल जाएगा। जो proton pump inhibitor होती हैं इसमें प्राजोल टाइप की Medicine आती हैं, जिसके लास्ट में प्राजोल होता है, जैसे ओमिप्राजोल हो गया, इसोमेप्राजोल हो गया, पेंटोप्राजोल आता है, रेबेप्राजोल आता है। तो ये सारी Medicine जो होती हैं ये proton pump inhibitor होती हैं, छोटी छोटी गोलियां होती हैं और आप इसको आसानी से ले सकते हैं। कैप्सूल्स में ज़्यादातर आती हैं, एक्चुअली गोलियाँ नहीं होती।
तो ये सारी Medicines अगर आपके पास में है, नहीं है तो आप रख लें और ये सारी Medicines आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए जो H2 एंटागोनिस्ट होती है उसमें रेंटिडिन आती है, तो रेंटिडिन भी ले सकते हैं। दोस्तों अगर एक चीज़ यहाँ पे हम बात करें कि इन दोनों Medicines को हमें लेना कैसे है, दोनों में से आप एक ले सकते हैं, दोनों ले सकते हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले जो हमने बात करी कि प्रोटॉन पंप जो इनहिबिटर होता है जिसमें ओमिप्राजोल कॉमनली या पेंटोप्राजोल हम लोग लेते हैं, उसमें अगर देखा जाए तो ये Medicines आपको हमेशा खाने के आधे घंटे पहले या खाने खाना खाने के दो घंटे बाद लेनी होती है। सुबह खाली पेट चाय के मतलब चाय पीने से पहले भी आप लोग इसको ले सकते हैं अगर आपको Gas की प्रॉब्लम होती है। और मान लीजिए खाना खाने के बाद आपको Gas की प्रॉब्लम है तो दो घंटे बाद ले लीजिए, ठीक हो जाएंगे। दोस्तों कभी-कभी देखा गया है कि जो ओमिप्राजोल, पेंटोप्राजोल ये सब होती है, ये प्लस डोमपेरिडोन के साथ में आती है, मतलब ये दोनों medicine साथ में आती हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप इसे ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर ये डोमपेरिडोन के साथ में है तो बहुत अच्छी medicine होती है, मतलब ओमिप्राजोल प्लस डोमपेरिडोन या पेंटोप्राजोल प्लस डोमपेरिडोन इसके कॉम्बिनेशन में आती है, तो ये medicine आप ले सकते हैं। उसके बाद दो जो दूसरी medicine है जिसको हम लोग कहते हैं रेंटिडिन, जो कि H2 एंटागोनिस्ट है, ये medicine भी आप ले सकते हैं। और ये जो medicine होती है इसको भी सेम टू सेम लेना होता है, मतलब खाना खाने के आधे घंटे पहले या खाना खाने के दो घंटे बाद, ठीक है। दोनों Medicine आप ऐसे ले सकते हैं, दोनों में से एक लेना है। अगर मान लीजिए कि दोनों Medicine में कोई अकेली फायदा नहीं कर रही है तो उस कंडीशन में ओमिप्राजोल या पेंटोप्राजोल के साथ में रेंटिडिन ली जा सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप जल्दी से ठीक हो जाएंगे। दोस्तों ज़्यादा लंबे समय तक खुद दवा ना करें, डॉक्टर से मिल लें अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। अब ये वीडियो के लास्ट में अगर आपको बताएं कि होता क्या है कि कभी-कभी उकाई आती है जब भी हमें वो, Gas की शिकायत होती है, तो उस टाइम पे हम लोग ओंडेनसेट्रॉन या डोमपेरिडोन का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। कहने का मतलब पेंटोप्राजोल या ओमिप्राजोल के साथ में डोमपेरिडोन या फिर ओंडेनसेट्रॉन का की medicine ले सकते हैं, तो आपकी उकाई भी ठीक हो जाएगी। पर मैं फिर से कह रहा हूँ, अपने आप ज़्यादा लंबे समय तक इलाज ना करें, आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे रात के टाइम पे अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप ले लीजिए, नहीं तो फिर आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया Gas की बहुत सारी Medicine के बारे में जो कि आपको अपने घर पर रखनी चाहिए, जिसमें अगर समराइज की जाए तो ओमिप्राजोल, पेंटोप्राजोल ये इसमें कोई रख लीजिए या फिर रेंटिडिन रख लीजिए। आपको ज़्यादा उकाई आती है तो इसके साथ डोमपेरिडोन का कॉम्बिनेशन आप रख सकते हैं। कोई भी medicine आप अपने हिसाब से ब्रांड ले सकते हैं, जेनरिक लेंगे तो आपको सस्ती मिलेगी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर दीजिएगा शॉर्ट वीडियो देखने के लिए।